तो आज हम पढ़ने वाले हैं प्रोडक्ट की क्लासिफिकेशन के बारे में। सो प्रोडक्ट का क्लासिफिकेशन टू टाइप्स में हुआ है, एक है कंज्यूमर प्रोडक्ट और एक है इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट। तो कंज्यूमर प्रोडक्ट क्या होते हैं? ऐसे प्रोडक्ट जो कि कंज्यूमर के द्वारा खरीदे जाते हैं और यूज़ किए जाते हैं, उनको कंज्यूमर प्रोडक्ट कहा जाता है। ऐसे प्रोडक्ट जो कंज्यूमर की नीड और वांट को सेटिस्फाई करते हैं और उनको यूटिलाइज करते हैं कस्टमर्स, उसको हम कंज्यूमर प्रोडक्ट कहते हैं। कंज्यूमर प्रोडक्ट वो सारे डेली यूज़ के प्रोडक्ट्स को इंक्लूड करते हैं, जैसे कि छोटी से छोटी जो उनकी नीड है उसको पूरे करने से लेके जो उनकी इच्छाएँ हैं, जो उनकी लग्जरीज़ को है, उनके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को इंक्रीज़ करने तक के लिए जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उन सारे प्रोडक्ट्स को इंक्लूड करता है कंज्यूमर प्रोडक्ट। इसमें बहुत सारे वेरिएशंस है, क्योंकि जो कस्टमर को यूज़ करने की जो प्रेफरेंसेज हैं उसमें बहुत सारे वेरिएशंस है, इसीलिए मार्केटिंग में कंज्यूमर प्रोडक्ट को भी चार चार अलग कैटेगरीज में कैटेगराइज किया गया है। तो उसके चार टाइप्स जो हम कहते हैं वो हैं convenience product, shopping product, speciality product and unsought product. इनके बारे में भी हम आगे वाले शॉर्ट्स में पढ़ेंगे, पर अभी हम इसका सिर्फ थोड़ा सा ओवरव्यू देख रहे हैं। तो उसमें अब सेकंड प्रोडक्ट जो आता है वो इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट। इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट एक ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि फिनिश्ड प्रोडक्ट को बनाने के लिए जब हमें किसी प्रोडक्ट की नीड होती है तो उसको इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट कहते हैं। इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट जो इंडस्ट्रीज, बिजनेस, फर्म्स, इन लोगों के द्वारा खरीदे जाते हैं और यूज़ किए जाते हैं। इनको ये लोग बेच नहीं सकते हैं, इनको खरीदा सिर्फ इसलिए जाता है ताकि जो उनके फिनिश्ड प्रोडक्ट्स हैं, जो प्रोडक्ट उनको बनाने हैं उसमें वो मदद कर सके। जैसे कि रॉ मटेरियल हो गया, कैपिटल गुड्स हो गए, इक्विपमेंट्स हो गए, मशीनरीज हो गए, सर्विसेज हो गए। इस टाइप के जब गुड्स इंडस्ट्री के द्वारा खरीदे जाते हैं तो उसको इंडस्ट्रियल गुड्स कहा जाता है। कंज्यूमर प्रोडक्ट्स का जो एग्जांपल है वो ये है कि जैसे एयर कंडीशन अगर किसी कंज्यूमर ने अपने घर में लगाने के लिए यूज़ किया है तो उसको कंज्यूमर प्रोडक्ट कह देंगे, और वही अगर वही एयर कंडीशन अगर उन्होंने अपने बिजनेस में अपने एम्प्लॉयज़ के लिए लगाने के लिए यूज़ किया है तो उसको इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट कहेंगे। और आगे आने वाले वीडियोज़ में हम इनके डिफरेंसेस और इनके टाइप्स के बारे में भी पढ़ेंगे।